कोरोना वाइरस और उसके नए वेरियंट से बच्चों को बचाने के लिए आज यानी सोमवार से 15-18 साल तक के बच्चों का वैक्सिनेशन शुरू कर दिया गया है अज दिल्ली, उतरप्रदेश, मध्यप्रदेश और बिहार समेतने राज्यों में बच्चों को वैक्सिन लगाने का कारेक्रम आयोजित हो चुका है वहीं वैक्सिन लगवाने को लेकर बच्चों में भी काफी उत्सा दिख रहा है शायद इसी कारण अब तक 8 लाग से ज्यादा लोग कोवी नैप पर अपना रेजिस्ट्रेशन करा चुके है दिल्ली के उपमुख्य मंतरी मनीश सिसोधिया ने इसको लेकर कहा कि आज से 15-18 साल के बच्चों का वैक्सिनेशन शुरू हो गया है आने वाले दिनों में हम एक एक स्कूल के अंदर बच्चों को वैक्सिन की डोस देने के लिए कैम्प लगाएंगे राजिस्थान में लोकसवा अध्यक्ष उम बिरला ने कोटा में 15-18 साल के बीच बच्चों के लिए वैक्सिनेशन कारेकरम का उद्धाटन किया मध्यप्रदेश के सीम शिवराज सिंग चौहान ने भोपाल में 15-18 साल के बीच बच्चों के लिए वैक्सिनेशन कारेकरम का उद्धाटन करते हुए कहा कि सभी बच्चों से अपील है कि वैक्सिन ज़रूर लगवाएं और अब जाने कि आप कैसे अपने बच्चे या छोटे भाही भेनों के लिए वैक्सिन का स्लोट बुक कर सकते हैं सबसे पहले आपको ओनलाइन स्लोट बुक करने के लिए कोविन एप पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा यहां बच्चे को अपने ख्षेतर का पिन कोड डाल कर नज़दी की वैक्सिन सेंटर चुनना होगा इसके बच्चे को अपने बारे में जानकारी देनी होगी रजिस्ट्रेशन पूरा होते ही मोबाइल पर एक कोड आएगा फिर बच्चे का आधार कार्डिया स्कूल के कार्ड की डिटेल दे इसके बाद अपने हिसाब से समय और तारिक चुन कर स्लोट बुक कर ले आखिर में स्लोट बुक होने पर आपके पास मेसेज आ जाएगा डेली अपडेट्स के लिए बने रहे दावोकल लियूज हिंदी के साथ